ओम शांति। आज 15 जून 2023 है। आज की साकार मुरली में बाबा ने हम सब बच्चों का ध्यान खिंचवाया है इस रूहानी पढ़ाई के ऊपर। ये पढ़ाई जो स्वयं भगवान पढ़ाते हैं, ये रूहानी कॉलेज है और इस रूहानी कॉलेज में पढ़कर हम बच्चे 21 जन्मों का अपना राज्य भाग्य पाते हैं। ऐसे ही आज के अव्यक्त इशारों में भी बाबा इस एक जन्म से कैसे भविष्य के 21 जन्म बंधे हुए हैं, इस बारे में हमें बता रहे हैं। तो सुनते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. इस एक जन्म के स्वमानधारी सारा कल्प सम्मानधारी बन जाते हैं। उन्हें अपने राज्य में प्रजा द्वारा सम्मान प्राप्त होता है और आधा कल्प भक्तों द्वारा सम्मान प्राप्त होता है। और इस लास्ट जन्म में भक्तों द्वारा देव आत्मा व शक्ति रूप का सम्मान देखते व सुनते हैं। कितना सिक व प्रेम से अभी भी सब सम्मान दे रहे हैं। बाबा के ऐसे महावाक्य सुनकर अपने भाग्य पर वाह वाह करने का दिल करता है। वाह रे मैं आत्मा, वाह मेरा बाबा और वाह बाबा का वर्षा, वाह ड्रामा। ऐसा वर्षा जो बाबा एक बार में दे करके हमें पूरे के पूरे कल्प का, पूरे ड्रामा का हकदार बना देते हैं, हमारा भाग्य जगा देते हैं। जैसे बाबा ने आज बताया, इस एक बार का स्वमान जो बाबा हमारा जागृत करते हैं, हम तो स्व को जानते भी नहीं थे। स्व की पहचान बाबा ने दी और उस स्व के अंदर ऐसे गुण भरे जिससे सच में हम अपना स्वमान जागृत कर सकते हैं। और इसके आधार पर बाबा ने बताया कि आधा कल्प सतयुग और त्रेता में हम प्रजा के द्वारा सम्मान प्राप्त करने के अधिकारी बन जाते हैं, राज्य अधिकारी आत्माएं बन जाती हैं और उसके बाद वही राज्य अधिकारी आत्माएं पूजनीय बन जाती हैं। अर्थात बाद में आने वाली आत्माएं उन आत्माओं के चरित्रों को देख करके, उनके स्वरूप को देख करके उनकी पूजा करती हैं और पूजा भी कितना विधिवत करती हैं। तो बाप समान अभी बनने से हम बाप समान पूजनीय भी आधा कल्प के लिए बन जाते हैं।
और उसके बाद सबसे विशेष बात जो आज बाबा ने नशे की बताई वो है कि जब भक्ति हो रही थी तो हमें ये नहीं पता था कि भक्ति हमारी हो रही है, हम स्वयं भी पुजारी बन चुके थे, भक्त बन चुके थे। लेकिन इस लास्ट जन्म में ज्ञान मिलने के बाद हम अपने ही आँखों के सामने, अपने ही कानों से अपनी उस पूज्य स्वरूप की महिमा देखते व सुनते हैं। अंदर दिल से हम जानते हैं कि हमें ऐसा बनना है। इतना सम्मान हम देख सकते हैं अन्य आत्माएं हमें दे रही हैं, तो जितना सम्मान वो हमें दे रही हैं उसका रिटर्न भी हमें करना है। तो हमें स्वमानधारी बनकर उन सभी आत्माओं का दिल से सम्मान करना है ताकि फिर हम उनसे पूरा कल्प सम्मान प्राप्त कर सकें। ओम शांति।